हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो सबसे पहले आप लोगों को रामनवमी की ढेर सारी शुभकामनाएँ। तो फ्रेंड्स, आगे के ब्लॉग में बने रहिए। अब वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दिया करिए प्लीज़, और न्यू फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मेरी प्यारी सी फैमिली बन जाना। तो आगे के ब्लॉग में बने रहिए। चलिए चलते हैं अपने किचन की तरफ।
इधर फ्रेंड्स मैं आ गई हूँ और इसमें डाल दे रही हूँ कढ़ाई में तेल। आज मैं बनाऊँगी आप लोगों के लिए पालक की टिक्की। तो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है फ्रेंड्स, वैसे भी बना के खाइए और फास्ट में भी खाइए। तो मैं एक मिर्चा कट करके पालक को छौंक लगा दी हूँ। तो इस तरीके से यदि आप बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगा फ्रेंड्स, और आप जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं वो भी खाने लगेंगे। तो देखिए पकते पकते कुछ इस तरीके से हुआ है। तो इसका हम पानी अच्छे से सुखा लिए हैं, अलग रख दे रहे हैं ठंडा होने के लिए। तो हो गया इधर पालक तैयार। तो पालक को ठंडा कर लेते हैं, तब से आलू को कद्दूकस कर लेते हैं। तो ये बॉयल किया हुआ आलू है फ्रेंड्स, इसको हम कद्दूकस कर ले रहे हैं। देखिए कुछ इस तरीके से हो रहा है कद्दूकस। तो हो गया कद्दूकस आलू। तो अब इसी पे हम जो ठंडा किए थे पालक उसको मिला दे रहे हैं। देखिए ये रहा भीगा हुआ साबूदाना। साबूदाना को दो घंटे के लिए मैं भिगा के रख दी थी। तो इसी पे मैं डाल दे रही हूँ सिंघाड़े का आटा। यदि व्रत है तो सिंघाड़े का आटा डालिए, नहीं तो आप अरारोट डाल लीजिए, चावल का आटा डालिए। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। ये रहा कद्दूकस किया हुआ अदरक और मिर्चा, हरा मिर्चा मैं डाली हूँ। तो मैं ये व्रत के लिए बना रही हूँ फ्रेंड्स, आप वैसे भी बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होता है। तो आप सिंघाड़े के आटे के जगह अरारोट डालिए, चावल का आटा डालिए। तो देखिए इसको हम अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं और मिक्स करके हम अपने हथेली पर लगाएंगे अब तेल। देखिए ऊपर से मैं धनिया की पत्ती भी डाल दी हूँ। तो तेल लगा लेंगे तो हाथ में चिपकेगा नहीं। आप गोला बनाते हुए इस तरीके से टिक्की बनाते जाइए। तो देखिए इस तरीके से छोटा और बड़ा जैसा भी आपको पसंद हो उस तरीके से आप टिक्की बनाते जाइए, बट हाथ में तेल लगा लेना, तेल लगाने से चिपकता नहीं है। तो देखिए हम दो बना लिए हैं, ये तीसरा भी आपको बना के दिखा दे रहे हैं फ्रेंड्स। तो हो गया ये तैयार। तो पहले हम टिक्की बना लेंगे तब हम तवे को चढ़ाएंगे। तो इधर मैं फ्रेंड्स तवा चढ़ा दी हूँ, तवा पर तेल लाल हो गया है। अब एक तरफ किनारे में रखती जा रही हूँ। एकदम ठेले वाले भैया की तरह बनता है फ्रेंड्स। इसको आप बना के रख दीजिए, जब सर्व करना हो तो फिर से आप गर्म कर सकते हैं। देखिए अभी पकड़ा था ना, जब पक जाएगा तो अपने आप पलट देंगे तो हो जाएगा, पलट जाएगा। थोड़ा बहुत चिपकता तो है ही। तो देखिए बहुत ही कम तेल में फ्रेंड्स होता है और बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होता है। तो देखिए इस तरीके से आप चक्कू का सहारा लेके या किसी भी मतलब कलछी का सहारा लेके इस तरीके से पलटते जाइए। एक बार तवा गर्म हो गया और तवे पे तेल फैल गया ना तो फिर चिपकेगा नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है। इस तरीके से आप लोग भी बनाइए फ्रेंड्स। अब वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आप लोग लाइक करने में कंजूसी मत किया करिए। आप लोग लाइक करते हैं तो हमें बहुत खुशी मिलती है। देखिए फ्रेंड्स, बचा हुआ जो था उसे भी मैं इसी तरीके से सेक ले रही हूँ। तो फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर आप बताना कि आपकी टिक्की कैसी बनी थी और इस तरीके से आप लोग भी बनाइए और खाइए। चलिए अब करते हैं आप लोगों को सर्व। देखिए वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दिया करिए, नए जो हैं सब्सक्राइब कर लिया करें और बेल आइकन प्रेस कर लिया करें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंचे। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।